Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आज आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, unki feelings और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक short reading है और बिल्कुल timeless है। So let's start. आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो, सबसे पहले हमारे पास eight of cups, the magician, knight of cups, knight of wands, eight of pentacles. So double eight किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। Five of wands, the empress, three of wands. So bottom of the deck पर ओवरऑल फीलिंग्स हमारे पास है किंग ऑफ वॉन्ड्स। सो बहुत ज़्यादा फायर है। Aries, Leo, Sagittarius, Aquarius, Taurus, ये भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है स्टार साइंस। सो आपके पर्सन मे बी रिसेंटली बहुत ज़्यादा I feel के बिज़ी रहे हैं, uh, आपके साथ बहुत ज़्यादा इमोशनल डिस्टेंस नज़र आ रहा है रिसेंटली, या अभी भी शायद इमोशनल डिस्टेंस है। एंड I feel कि ये जो भी डिस्टेंस है आप लोगों के दरमियान, आपके पर्सन उसे ख़त्म करना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं। Um, कुछ लोगों के दरमियान लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन भी हो सकता है। सो मुझे बड़ा स्ट्रांगली ये फील हो रहा है जिन लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन है कि आपके पर्सन ट्रैवल का सोच रहे हैं, वो ट्रैवल करना चाहते हैं with this three of wands. ये इंसान ट्रैवल के बारे में सोच रहे हैं और ये बड़ा अनएक्सपेक्टेड होगा, आप सोच भी नहीं रहे होंगे, अचानक से आपको वो बताएंगे कि वो आपकी कंट्री में है या आपकी सिटी में है या आपकी टाउन में है। सो ये आपके लिए बड़ा एक्साइटिंग होने वाला है। I feel कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इस वक्त एक्साइटेड हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हैं, बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं आपके लिए, आपसे मिलना चाहते हैं, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। I really feel कि ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी है। सो ये इंसान इस प्रेजेंट टाइम में यही सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं कि उन्होंने आपसे कैसे मिलना है। हो सकता है कि रिसेंटली ये जो आप लोगों में डिस्टेंस है आपके दरमियान, हो सकता है कि कोई लड़ाई, कोई झगड़ा हुआ हो, क्योंकि हमारे पास फाइव ऑफ वॉन्ड्स है। सो I feel के मे बी कोई बहस, कोई लड़ाई हुई हो जिसकी वजह से फिर आपके पर्सन और आप कम कम बात कर रहे थे, एक डिस्टेंस आया हुआ था आप दोनों के दरमियान। ये भी हो सकता है कि वो खामोश हो गए हों, बट I feel कि ये जो भी आप लोगों के दरमियान डिस्टेंस था, इमोशनल डिस्टेंस या फिज़िकल डिस्टेंस, आपके पर्सन इसको कम करना चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं। I feel ये इंसान इस वक्त बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होकर, ऑप्टिमिस्टिक होकर आपके कनेक्शन के बारे में सोच रहे हैं और ये इंसान बहुत ज़्यादा पैशनेट है आपके लिए। I definitely feel के यहाँ पर ट्रैवल है, uh, बहुत जल्दी ये इंसान ट्रैवल करने वाले हैं, इवन कि आप लोग सेलिब्रेट करने वाले हैं। मे बी आपके पर्सन ने रिसेंटली उन्हें कोई सक्सेस मिली है, मे बी उन्होंने अपना कोई गोल अचीव किया है, उन्हें उनके काम के हवाले से, अगर तो वो बिज़ी थे पिछले दिनों, आपके साथ बात नहीं हो रही थी, सो जिस भी प्रोजेक्ट पर वो काम कर रहे थे उसमें उन्हें थोड़ी सक्सेस मिली है एंड I feel कि वो अपनी सक्सेस को आपके साथ शेयर भी करना चाहते हैं और आपके साथ सेलिब्रेट भी करना चाहते हैं। सो I feel कि ये ये दो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं कि ये आपसे बहुत जल्दी मिलेंगे और आपको कोई गुड न्यूज़ देना चाहते हैं अपनी लाइफ के बारे में। एंड ऑफ कोर्स ये जो भी गुड न्यूज़ होगी ये आपके कनेक्शन को भी अफेक्ट करेगी और बड़े पॉजिटिव अंदाज में करेगी। सो ये इंसान आपके साथ कोई गुड न्यूज़ शेयर करने वाले हैं आपसे मिलकर, एंड I feel कि आप दोनों सेलिब्रेट भी करने वाले हैं। एक बहुत हैप्पी टाइम आप लोग स्पेंड करने वाले हैं। चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस करने वाली हैं आप लोगों के कनेक्शन में। अगर चीज़ें पहले रुकी हुई थी, स्टक थी, प्रोग्रेस नहीं करा था कनेक्शन, I feel कि अब अचानक से बहुत फास्ट मूवमेंट हो रही है फॉरवर्ड, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं और बहुत तेज़ी से ये पॉजिटिव चेंजेस और प्रोग्रेस आ रही है आप लोगों के इस कनेक्शन में। सो आपके पर्सन इस वक्त सिर्फ यही सोच रहे हैं कि वो आपसे कब मिलेंगे, आ, वो आपसे ये गुड न्यूज़ कैसे शेयर करेंगे, आपका क्या रिएक्शन होगा, आपको कितनी खुशी मिलेगी और उन्हें कितना अच्छा लगेगा आपको ये गुड न्यूज़ देकर। वो इस वक्त यही सोच रहे हैं। सो I feel कि ये इंसान इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं और ख़ुश हैं और आपसे मिलने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.